प्रत्येक वर्ष ज्येष्ठ माह की अमावस्या के शुभ अवसर पर कर्मफल प्रदाता, सूर्यपुत्र और न्याय के देवता भगवान शनि की जयंती मनाई जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल 19 मई 2023 को शनि जयंती है। ज्योतिषशास्त्र में शनि ग्रह को एक खास महत्व दिया जाता क्योंकि नौ ग्रहों में शनि सबसे मंद गति से चलने वाले ग्रह हैं और इन्हें क्रूर ग्रह माना गया है। शनिदेव व्यक्तियों को उनके द्वारा किए गए कर्मों के अनुसार ही शुभ या अशुभ फल प्रदान करते हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र की मान्यताओं के अनुसार जिन जातकों की कुंडली में शनि की छाया अशुभ होती है या फिर उनकी कुंडली में तिरछी दृष्टि पड़ती है, उन्हें कई तरह की शारीरिक, मानसिक और आर्थिक परेशानियों से गुजरना पड़ता है। शनिदेव किसी एक राशि में करीब ढाई वर्षों तक रहते हैं, फिर इसके बाद दूसरी राशि की यात्रा शुरू करते हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब भी किसी जातक की कुंडली में शनि पहले, दूसरे, बारहवें स्थान पर या फिर जन्म के समय चंद्रमा शनि के ऊपर से निकलता है, तब इसे साढ़े साती कहा जाता है। साढ़े साती जैसे कि इसके नाम से ही स्पष्ट होता है कि इसका प्रभाव साढ़े सात साल तक रहता है। इस साढ़े साती को ढाई ढाई साल के तीन चरणों में बांटा जाता है। इन चरणों में साढ़े साती का अलग अलग प्रभाव देखने को मिलता है। वैदिक ज्योतिषशास्त्र के अनुसार साढ़े साती के पहले चरण में जातकों को वैवाहिक जीवन संबंधी एवं आर्थिक परेशानियों से जूझना पड़ता है। साढ़े साती के दूसरे चरण में जातकों को अपने परिवार से दूर रहना पड़ सकता है। इस चरण में जातकों को शारीरिक कष्ट भी झेलने पड़ते हैं। दूसरा चरण साढ़े साती का सबसे कठिन एवं कष्टदायी समय होता है। साढ़े साती का आखिरी और तृतीय चरण पहले दोनों चरणों के मुकाबले कुछ राहत भरा रहता है। इस चरण में जातकों को सुख सुविधा में कमी देखने को मिलती है। यदि आपके ऊपर शनि की साढ़े साती महादशा चल रही है तो आप अपने ज्योतिष विशेषज्ञ से सलाह लेकर उनके द्वारा बतलाए उपाय को प्रयोग में ला सकते हैं। इस वर्ष मकर राशि के जातकों पर शनि की साढ़े साती का आखिरी चरण रहेगा। ऐसे में इस राशि के जातकों के खर्चों में वृद्धि संभव है। कुंभ राशि के लोगों को करियर में कई तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। मीन राशि के जातकों पर शनि की साढ़े साती का पहला चरण होगा। इस दौरान आपको अपने समस्त कार्य सावधानीपूर्वक करना होगा। शनि की विशेष कृपा के तौर पर ये वर्ष मेष राशि के जातकों को अच्छा व्यापारिक मुनाफा देने का काम करेगा। मित्रों से सहयोग के योग बनेंगे। शोध कार्य में लगे हुए जातक इस समय अच्छा परिणाम देने में समर्थ होंगे।
बैंकिंग और मशीन के काम से जुड़े जातकों को आर्थिक वृद्धि के नए अवसर मिलते रहेंगे। मिथुन राशि के जातकों के लिए ये वर्ष बहुत ही लाभदायक रहेगा। आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। नौकरी में प्रमोशन और वेतन वृद्धि के अच्छे संकेत हैं। शनिदेव की विशेष कृपा एवं भाग्य का अच्छा साथ मिलने से हर काम में सफलता मिलेगी। सिंह राशि के जातकों के लिए गजकेसरी योग बनने से धन लाभ की अच्छी संभावना है। परिवार की खुशियां बढ़ेगी, आर्थिक स्थिति पहले के मुकाबले बेहतर रहेगी। शनि की कृपा मेष राशि के लिए लाभकारी होगी। आपको अपनी मेहनत का पूरा फल मिलेगा। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होने से सभी तरह के रुके हुए काम पूरे होंगे। जातकों को शनिदेव के मंदिर में शनि चालीसा पाठ एवं शनि मंत्र का जाप करना चाहिए। शनिदेव की पूजा करते समय सरसों के तेल का दीपक जलाया जाता है। साथ ही दीपक में एक लौंग भी डाले, ये धन को आकर्षित करता है। शनिदेव को तिल, गुड़, खिचड़ी का भोग लगाना चाहिए। शनिदेव को आक के फूल बेहद प्रिय हैं। शनिदेव को काली वस्तुएं ही पसंद हैं, इसलिए उनकी पूजा में विशेष तौर पर काली वस्तुओं का ही प्रयोग किया जाता है। दान में सरसों का तेल, काली उड़द, काला तिल, लोहे के बर्तन, काले कपड़े, जूते, छाता दान कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारे वीडियो के अपडेट आपको समय से मिलते रहे।